अपने पिछले जीवन में क्रिप्टन गोल्ड इंटरनेट लेखों के पाठक के रूप में जूमो कैसे समझ नहीं सकता था कि उसके सिर में ध्वनि का उसके लिए क्या मतलब था। समय यात्रियों के लिए लाभ। मेरे जीवन की सुनहरी उंगली आ गई है। जूमो को उम्मीद नहीं थी कि उनकी सुनहरी उंगली इस मोड़ पर सक्रिय हो जाएगी। क्या इसका कोई मतलब है? प्राचीन पशु प्रणाली सफलतापूर्वक लॉन्च की गई थी। डिंग, कृपया मेजबान, कृपया अपनी पसंद बनाएँ और अब विरासत में मिली रक्त रेखा प्राप्त करें। मेजबान को याद दिलाएँ कि वर्तमान में उपलब्ध वंशानुगत रक्तरेखा दिव्य जानवर दस प्राचीन दिव्य जानवर और दस प्राचीन दिव्य जानवर है। मेजबान किसी को भी चुन सकता है। सिस्टम प्रॉम्प्ट सुनकर जूमो की आँखें चमक उठीं। वह वास्तव में पौराणिक जानवरों के बारे में बहुत कुछ जानता है। पिछले जन्म में किस बच्चे ने पहाड़ों और समुद्रों का क्लासिक नहीं पढ़ा है? दस प्राचीन पौराणिक जानवरों का उल्लेख है। ताइयांग झुझाओ, ताइन यूइंग, किंगलोंग, व्हाइट टाइगर, जुआनव, सुजाकू, हुआंगलोंग, यिंगलोंग, तांगस्नेक और गौचिंग। दस प्राचीन पौराणिक जानवरों का उल्लेख है। बाईस, कुई, फीनिक्स, किलिन, ताओती, जीजी, जियान, चोंगमिंगनियाओ, बिफांग और ताओती। यदि इन पौराणिक जानवरों में से किसी एक को बाहर निकाला जाता है तो प्रागैतिहासिक युग में वे विशालकाय बैल होंगे जो एक क्षेत्र पर हावी थे। लेकिन अब ये पौराणिक जानवर जूमो के रक्त रेखाओं में से एक है, जिन्हें चुना जाना है। जूमो अपनी ओर दौड़ी खुशी से दंग रह गया और एक बेहद उलझी हुई स्थिति में गिर गया। इस समय उनके आसपास नई वाहिनी के लोगों के बीच ऐसे लोग भी थे जिन्होंने रक्त विरासत प्राप्त की थी। जैसे जैसे रक्तरेखा उत्तराधिकारी एक के बाद एक दिखाई दिए, जिन लोगों को अभी तक रक्तरेखा विरासत नहीं मिली थी, वे थोड़ा बेचैन हो गए। आखिरकार कोई भी वास्तव में अपनी शेष ऊर्जा का उपयोग करने के लिए शस्त्रागार में जाने को तैयार नहीं है। लगभग कोई भी उस तरह का जीवन पसंद नहीं करेगा जहां आप एक नज़र में अपने जीवन का अंत देख सकते हैं। कमांडर, मुझे रक्तरेखा विरासत में मिली है।
वान जून ने अपनी टीम में किसी को अपना हाथ उठाते हुए देखा और उसकी आंखें उत्साह से भर गई। कैओस बटालियन ने हजारों सेनाओं की कमान संभाली और एक बार गठबंधन की विरासत पावर हाउस थी। हालांकि एक राक्षस के साथ आमने सामने की लड़ाई के दौरान लगी घातक चोट के कारण ठीक होने के बाद उनकी ताकत बहुत कम हो गई थी। यही कारण है कि वह नई रेजिमेंट में आए और कैओस बटालियन के नेता का पद संभाला। चमकना जारी रखें और नए उत्तराधिकारियों के लिए आगे का रास्ता बताएं। बाहर आओ। वान जून जोर से चिल्लाया और एक बुरी भर्ती भीड़ से बाहर निकल गई। वान जून के पास आई, ध्यान से खड़ी हुई और सलाम किया। वह रक्त विरासत प्राप्त करने के लिए कैओस कैंप में पहला भर्ती है वुडी। वान जून ने वुडी के सिर के ऊपर प्रेत को देखा और थोड़ा सिर हिलाया। हुदी कांस्य स्तर की तीन सितारा रक्त रेखा सांपत्वचा छिपकली विरासत में मिली। वान जून के शब्द अभी समाप्त हुए हैं। ऐसा लगता था जैसे उसकी आवाज ने वुडी के सिर के ऊपर रक्तहीन जानवर की आत्मा को सक्रिय कर दिया। सभी ने देखा कि वुडी के सिर के ऊपर जानवर का प्रेत अचानक जीवित हो उठा। मैंने देखा कि छिपकली सांप की खाल के तराजू पहने हुए हैं, जो आकाश में सात सितारों की ओर अपना सिर उठा रही है और एक लंबी आवाज निकाल रही है। वाह वाह! वुडी से सभी दिशाओं में एक शक्तिशाली गति निकली। कैओस कैंप में लगभग सभी नए रंगरूटों ने अनैच्छिक रूप से एक कदम पीछे ले लिया और फिर वुडी पर ईर्ष्या भरी नजर डाली। वुडी पहला ब्लडलाइन उत्तराधिकारी बन गया, जिसने सभी को एक अच्छी शुरुआत दी। शेष लोग और भी उत्सुक हैं, उम्मीद करते हैं कि वे रक्त विरासत भी प्राप्त कर सकते हैं। वुडी की तुलना में एक बेहतर जानवर का खून होना सबसे अच्छा है। वुडी, मेरे पीछे खड़े हो जाओ। वान जून हुदी द्वारा प्राप्त विरासत से काफी संतुष्ट थे और नीचे अपने अन्य सैनिकों को देखना जारी रखा। जल्द ही एक नया उत्तराधिकारी दिखाई दिया। नी जी, कांस्य स्तर की तीन सितारा रक्त रेखा
मन ही मन सतर्क था।
विरासत में मिली, ब्लैक एल्फ। झू जियांग, कांस्य स्तर की तीन सितारा रक्तरेखा विरासत में मिली है, आप कमाल है। जैसे जैसे समय बीतता है, कैओस कैंप में अधिक से अधिक लोगों ने रक्त विरासत हासिल कर।
ली है। यह कहना होगा कि इन अनाथों को सावधानीपूर्वक चुना गया था और नई वाहिनी में भेजा गया था, उनके पास काफी अच्छी योग्यता है। थोड़ी ही देर में कैओस कैंप में एक रजत स्तर का रक्तरेखा उत्तराधिकारी दिखाई दिया। वानजुन बहुत खुश था, भले ही इस चांदी के रक्तरेखा उत्तराधिकारी द्वारा विरासत में मिला जानवर केवल कछुए का जानवर था जो अपनी रक्षात्मक शक्ति के लिए जाना जाता था। लेकिन वांग याओ विरासत विफल रही। ठीक है, यह आपका परिचय पत्र है। कल एलायंस आर्सेनल को रिपोर्ट करें। जिस क्षण चांदी की रक्तरेखा का उत्तराधिकारी दिखाई दिया, कैओस कैंप में पहला व्यक्ति जो विरासत को विरासत में लेने में विफल रहा, प्रकट हुआ। यह एक नज़र में स्पष्ट है कि उत्तराधिकारियों और शस्त्रागार में प्रवेश करने वालों में से कौन बेहतर और बदतर है। हालांकि गठबंधन और मानवता के लिए हर कोई कड़ी मेहनत कर रहा है, लेकिन हर कोई उत्तराधिकारियों और शस्त्रागार कर्मचारियों की प्रकृति के बारे में बहुत स्पष्ट है। दोनों की भविष्य की स्थिति और भाग्य बहुत अलग होगा। लेकिन जल्द ही कैओस कैंप में हलचल मच गई। अनगिनत विस्मयादिबोधक सामने आए। झांग हाओ को स्वर्ण स्तर की रक्तरेखा विरासत में मिली, बाइपेडल फ्लाइंग ड्रैगन, जो आठ सितारा रक्तरेखा है। किसी ने झांग हाओ को अपने रक्तरेखा स्तर को प्रकट करने में मदद की और पूरे कैओस कैंप में हंगामा हुआ। लानत है, आठ सितारा रक्तरेखा, सोने का स्तर। क्या हुआ? वह क्या है? यह भयानक लगता है। जो ड्रैगन का नेतृत्व करता है वह भयानक होना चाहिए। इसके अलावा उसके पास एक सोने के स्तर की रक्तरेखा है। वह अद्भुत कैसे नहीं हो सकता है? यह सही है, क्या हमारे गवर्नर सोने के स्तर की रक्तरेखा नहीं है? क्या इसका मतलब यह है कि झांग हाओ भविष्य में गवर्नर स्तर के बॉस बन सकते हैं? लानत है उन मोटी जांघों। जल्दी करो और अब अपनी जांघों को गले लगाओ। इस गांव से गुजरने के बाद ऐसी कोई दुकान नहीं है। झांग हाओ के नए रंगरूटों को देखते हुए यूयू कांशु W W W dot U U K N S H U dot com की आंखें इस समय उत्सुक आंखों से चमक रही थी। विशेष रूप से कुछ महिला सैनिकों ने झांग हाओ को आंखों से देखा जो इतनी गर्म थी जैसे कि वे एक पौराणिक क्रिस्टल कोर को देख रही हों। आखिरकार हर कोई जानता है कि यदि।
आप नेंग हाओ की जांग को पकड़ सकते हैं तो यह भविष्य में हर चीज में आपके लिए बहुत मददगार होगा। सुंदर वान जून ने चुपके से अपनी मुट्ठी हिलाई, उसकी आंखें भी उत्सुकता से चमक रही थी। मुझे उम्मीद नहीं थी कि मेरे नेतृत्व में नई भर्ती इतनी शक्तिशाली होगी और गोल्डन ब्लडलाइन का उत्तराधिकारी होगा। इस तरह कैओस कैंप, जो लगातार कई वर्षों से विरासत की गुणवत्ता के मामले में सबसे नीचे रहा है, आखिरकार आज के अवसर के साथ बदल सकता है। वान जून की मुस्कुराहट इस समय लगभग उसके कान के लोब तक पहुंच गई और उसने झांग हाओ के कंधे पर जोर से थप्पड़ मारा। ठीक है, बुरा नहीं, जवान, भविष्य आशाजनक है। पीछे की ओर नए रंगरूटों को कड़ी मेहनत करनी होगी। वान जून नए रंगरूटों को प्रोत्साहित कर रहे थे, लेकिन उनके दिमाग में इस साल यहाँ रक्तरेखा की विरासत का मतलब था कि यह खत्म हो गया था। झांग हाओ के साथ एक स्वर्णस्तरीय ब्लडलाइन फाउंडेशन के रूप में उनके पास पहले से ही पर्याप्त आत्मविश्वास है। जहां तक अगली भर्तियों की बात है, क्या वे सोने के स्तर या उससे ऊपर की रक्तरेखा को विरासत में प्राप्त कर पाएंगे? यह मूल रूप से उनके विचार से बाहर है, क्योंकि वानजुन के अनुभव को देखते हुए ऐसी संभावना लगभग किसी के बराबर नहीं है। हालांकि इस क्षण उसके सामने नए सैनिकों में से एक के ऊपर अचानक एक विशाल प्रेत दिखाई दिया। डिंग, मेजबान को सर्वश्रेष्ठ पौराणिक जानवर के साथ मिलान किया जा रहा है। मेजबान को बधाई, आपने प्राचीन पौराणिक जानवर चोंगमिंग पक्षी की रक्तरेखा प्राप्त की है। जैसे ही सिस्टम प्रॉम्प्ट बज उठा, जुमो के सिर के ऊपर एक सुनहरा प्रेत अचानक नाराज हो गया। कियांग एक कुरकुरा रोने के साथ जो आकाश में उछल गया, ध्वनि ने पूरी दुनिया को हिला दिया। प्रेव नेक्स्ट। अपने पिछले जीवन में क्रिप्टन गोल्ड इंटरनेट लेखों के पाठक के रूप में जूमो कैसे समझ नहीं सकता था कि उसके सिर में ध्वनि का उसके लिए क्या मतलब था। समय यात्रियों के लिए लाभ। मेरे जीवन की सुनहरी उंगली आ गई है। जूमो को उम्मीद नहीं थी कि उनकी सुनहरी उंगली इस मोड़ पर सक्रिय हो जाएगी। क्या इसका कोई मतलब है? प्राचीन पशु प्रणाली सफलतापूर्वक लॉन्च की गई थी।
डिंग, कृपया मेजबान, कृपया अपनी पसंद बनाएँ और अब विरासत में मिली रक्त रेखा प्राप्त करें। मेजबान को याद दिलाएँ कि वर्तमान में उपलब्ध वंशानुगत रक्तरेखा दिव्य जानवर दस प्राचीन दिव्य जानवर और दस प्राचीन दिव्य जानवर है। मेजबान किसी को भी चुन सकता है। सिस्टम प्रॉम्प्ट सुनकर जूमो की आँखें चमक उठीं। वह वास्तव में पौराणिक जानवरों के बारे में बहुत कुछ जानता है। पिछले जन्म में किस बच्चे ने पहाड़ों और समुद्रों का क्लासिक नहीं पढ़ा है? दस प्राचीन पौराणिक जानवरों का उल्लेख है। ताइयांग झुझाओ, ताइन यूइंग, किंगलोंग, व्हाइट टाइगर, जुआनव, सुजाकू, हुआंगलोंग, यिंगलोंग, तांगस्नेक और गौचिंग। दस प्राचीन पौराणिक जानवरों का उल्लेख है। बाईस, कुई, फीनिक्स, किलिन, ताओती, जीजी, जियान, चोंगमिंगनियाओ, बिफांग और ताओती। यदि इन पौराणिक जानवरों में से किसी एक को बाहर निकाला जाता है तो प्रागैतिहासिक युग में वे विशालकाय बैल होंगे जो एक क्षेत्र पर हावी थे। लेकिन अब ये पौराणिक जानवर जूमो के रक्त रेखाओं में से एक है, जिन्हें चुना जाना है। जूमो अपनी ओर दौड़ी खुशी से दंग रह गया और एक बेहद उलझी हुई स्थिति में गिर गया। इस समय उनके आसपास नई वाहिनी के लोगों के बीच ऐसे लोग भी थे जिन्होंने रक्त विरासत प्राप्त की थी। जैसे जैसे रक्तरेखा उत्तराधिकारी एक के बाद एक दिखाई दिए, जिन लोगों को अभी तक रक्तरेखा विरासत नहीं मिली थी, वे थोड़ा बेचैन हो गए। आखिरकार कोई भी वास्तव में अपनी शेष ऊर्जा का उपयोग करने के लिए शस्त्रागार में जाने को तैयार नहीं है। लगभग कोई भी उस तरह का जीवन पसंद नहीं करेगा जहां आप एक नज़र में अपने जीवन का अंत देख सकते हैं। कमांडर, मुझे रक्तरेखा विरासत में मिली है। वान जून ने अपनी टीम में किसी को अपना हाथ उठाते हुए देखा और उसकी आँखें उत्साह से भर गई। कैओस बटालियन ने हजारों सेनाओं की कमान संभाली और एक बार गठबंधन की विरासत पावर हाउस थी। हालाँकि एक राक्षस के साथ आमने-सामने की लड़ाई के दौरान।